अक्सर लोग कहते हैं कि शादी का सही समय दिन कौन सा होता है। हालांकि कुंडली से गुण मिलान भी किया जाता है, तब आमतौर पर उन्हें एक लकी टाइम दिया जाता है, दिन और मुहूर्त दिया जाता है। न्यूमरोलॉजी से आप अपना कैसे जानें शादी का लकी मुहूर्त, जुड़े रहिए। Hi everyone, this is Jaya Karamchandani और आज आपसे बात कर रही हूँ अंकों के अनुसार अपनी शादी का लकी समय कैसे जानें। इससे पहले शेयर करूँ, मुझे कमेंट में बताएं आप, अगर आप मैरिड हैं तो आपकी डेट ऑफ बर्थ और शादी का दिन, पूरा का पूरा साल, टाइम नहीं पूछ रही हूँ क्योंकि ये आपको हेल्प करेगा एनालाइज करने में। आमतौर पर the world we live in, लोगों को अक्सर वीकेंड को छुट्टी होती है तो ये देखा जाता है कि यस रिश्तेदार आ सकते हैं, फ्रेंड्स आ सकते हैं, तो लोग वीकेंड को ही मैरिजेस होती हैं। कोविड के दौरान कुछ लोगों की प्रॉपर सेरेमनीज भी नहीं हुई, शादी हुई। और अक्सर ये भी होता है, लोग पूछते हैं कि शादी की तारीख कौन सी ली जाए, जिस दिन कोर्ट मैरिज हुई थी या वास्तव में फेरे लिए थे। लीगली जो भी पहले आई हो आप उस डेट को लीजिए। अब शादी तो शादी, कानून की नज़रों में या समाज की नज़रों में जिस दिन first time you were treated as a couple, husband and wife, वो आपकी मैरिज डेट है। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि शादी हुई लीगली कोर्ट में हमने शादी करी, उसके बाद प्रॉपर सेरेमनीज हुई तो हम सेलिब्रेट उसको करते हैं। वेल, शादी तो शादी, लीगली हुई या फेरे वाली पहले हुई, तो जो आपकी पहले हुई जिस दिन you were called, अब इम्पोर्टेंट है। ये तो जिनकी शादी हुई, जिनकी नहीं हुई वो अगर वीकेंड ढूंढते हैं तो शादी के लिए आम तौर पर डूज एंड डोंट अंकों के अनुसार वो क्या है। पहली चीज़, अगर अंकों को आप देखें वन टू फोर एक तरफ हैं, बीच में आता है नंबर फाइव, फिर सिक्स सेवन एट नाइन। तो नंबर फाइव आमतौर पर बीच का अंक है, वैसे तो बैलेंस करता है बहुत ही अंकों को जब ये रूल यूज़ किया जाता है name numerology में। नंबर फाइव यूजुअली अवॉइड कराया जाता है शादी के लिए कि दिक्कत आती है उस फैमिली में, लॉन्ग टर्म सेटलमेंट में, कमिटमेंट में या फैमिली को ग्रोथ में। और शनिवार के दिन आमतौर पर शादियां होती हैं, जब कुंडली मिलाई जाती है तो बहुत सारी चीज़ें और योग देखा जाता है।
वैसे नंबर एट को भी अवॉइड करवाया जाता है शादी के लिए। अब अलग-अलग अंकों के हिसाब से कुछ नंबर्स लकी होते हैं तो आइडियली वही डेट्स यूज़ करनी चाहिए। अब जैसे वो है नंबर वन, अगर आप हैं, आपकी birthdate है one, ten, nineteen and twenty eight. यहाँ पे वन, टेन, नाइनटीन लूँगी, ट्वेंटी एट का एक्सेप्शन आपको आगे एट सीरीज़ में बताती हूँ। तो वन, टेन और नाइनटीन है अगर आपका birthdate, और जब व्यक्ति शादी करने के लिए समय ढूंढ रहा होता है तो यहाँ पे हर अंक के हिसाब से बता रही हूँ मैं आपको। हो सकता है आप वन हैं, आपकी जिनसे शादी हो रही है वो थ्री है या फाइव हैं, तो दोनों को मिला के आपको एक पर्टिकुलर डे या नंबर ढूंढना है जो दोनों के लिए अच्छा हो। आमतौर पर नंबर वन की मैरिजेस अगर टू डेट्स को हों, थ्री को हों, अच्छा माना जाता है। सो मच सो सिक्स भी अच्छा माना जाता है। सो, अगर आप नंबर वन हैं तो वो दिन जिसका नंबर है टू, ट्वेंटी अच्छा है, इलेवन अच्छा है। ऐसे ही थ्री की सीरीज़ में डेट्स अच्छी होती हैं। कुछ एक्सेप्शंस हैं वो आपसे एंड में शेयर करूंगी। यहीं पे अगर आप हैं नंबर टू, जैसे born on second, eleventh, twentieth and twenty nine, आमतौर पर इनके लिए शादी की जब बात होती है तो one is good, three series is good, even nine is good and six is good and lot of times मैंने देखा है कि सेवन भी इनके लिए ठीक रहता है, बट प्रेफरेबली जब फर्स्ट नंबर जो मैंने आपके साथ शेयर करे वन थ्री सिक्स सीरीज़। अगर आपका बर्थ नंबर है थ्री का, यानी born on third, twelfth, twenty first और thirtieth of any given month, when it comes to wedding तो थ्री सीरीज़ अच्छी है, वन अच्छा है, टू अच्छा है आपके लिए, नाइन अच्छा है, and sometimes again number eight वाली डेट को भी इनको सूट करती है, but again these number eight should be the secondary number. ये मैं साथ के साथ आपको नंबर्स भी बता रही हूँ क्योंकि शुरू में मैंने आपसे फाइव और एट मना करा, ये एक्सेप्शंस में अगर ये आपके नंबर्स हैं। अब मान लें number one is marrying number three, तो दोनों के लिए कॉमन तौर पर लकी क्या हुआ, थ्री है, तो वो थ्री को वेडिंग कर सकते हैं। नंबर फोर की बात करूं, those who are born on fourth, thirteenth, twenty second and thirty first of any given month, इनके लिए नंबर थ्री सीरीज अच्छी है, नंबर वन सीरीज अच्छी है, इनके लिए टू भी अच्छा है, इनको सूट करता है। नंबर फाइव हैं आप अगर born on fifth, fourteenth and twenty third of any given month, then for you one is good, three is good. Now lot of people may say इनके लिए एट अच्छा है, but I do not recommend. Instead number nine is fine. So one, two and nine कर सकते हैं। Three is also good, but I will steer away for six in this case.
Those born on 6th, those born on 15th and those born on 24th, इनके लिए 1 3 9 6 सीरीज अच्छी है वेडिंग के लिए, इवन 2 अच्छा है। सो 1 2 3 की series would be the first preference. Number 7, born on 7th, 16th and 25th of any given month. Ideally compatibility birth chart से देखना ज़रूरी है, पता चलता है, but just off the numerology, this is again on my observation and research. So number 7 wedding के लिए 2 इनके लिए अच्छा रहता है, 3 इनके लिए अच्छा रहता है first, and then they can also go with 1, but first I would say 2 and 3. When it comes to number 8, born on 8th, born on 17th and 26th, इनके लिए I'll highly recommend make sure the wedding dates are of the series of 2. They can go for 3 and sometimes for 6. The last option, if nothing is left, then they can go for number 9 as well. Let's talk about number 9, born on 9th, 18th and 27th of any given month. अगर ये आप हैं तो इनके लिए वो सीरीज़ जब इनको वेडिंग करनी चाहिए अपनी, अगेन I am insisting, कुंडली भी मिलाई जाती है, just off the numbers and numerology, तो वो ये क्या कर सकते हैं, इनके लिए 2 सीरीज़, इनके लिए 1 series, so 1 2 3 combination इनके लिए अच्छा है, एंड सेकेंडरी पेयरिंग में ये 6 को भी ले सकते हैं। अब अवॉइड करना है नंबर 8 को, वैसे तो 100%, लेकिन अगर इन किसी का बर्थ डेट है 28 का तो उनको 8 को एब्सोल्युटली अवॉइड करना है और 5 को। वैसे तो यूनिवर्सली 5 अवॉइड करिए, बट कभी-कभी दिन और मुहूर्त अच्छा मिल गया या 8 कंपैटिबल आया, जैसा मैंने अभी आपके साथ शेयर करा, लेकिन for those born on 28 absolutely 8 को अवॉइड करना पड़ेगा। साथ ही साथ वो जिनका एटीन्थ का बर्थडे है, यानी 9 सीरीज है लेकिन 18 आया है, they have to also avoid number 8। ये तो हुआ कि अंकों के हिसाब से आपके लिए शादी के लिए कौन से डेट्स लकी हो सकते हैं। ऑर्डिनरीली लोग कुंडली मिलाते हैं, लेकिन अगर इन डेट्स के साथ साथ आपको डेज में फ्लेक्सिबिलिटी हो, Friday is good, Thursday is good, Monday is good and of course Sunday is good. ये ऑप्शंस आपको डेज के साथ अगर आप डेट्स भी मिलाते हैं तो it really sets a strong foundation जीवन की नई शुरुआत के लिए। मुझे ज़रूर बताएँ कि आपका अंक क्या है, आपकी शादी जिस दिन हुई वो डेट क्या थी। और अगेन हर अंक अपने साथ एक नया अनुभव ले आता है। कंपैटिबल जब हो तो दो लोग आपस में देखें, जैसे मैंने आपके साथ ये नंबर शेयर करे, हो सकता है नंबर 2 की 7 के साथ हो, 8 के साथ हो, तो उस सीरीज़ में दोनों के देखें कि ऐसा कॉमन नंबर कॉमन डेट कौन सी है, try to go for that. उम्मीद करती हूँ इस एपिसोड से आपको जो न्यू इन्फॉर्मेशन मिली उसे आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करेंगे। गिव अस अ लाइक। मिलती हूँ आपसे, टेक केयर।